गुम्ला में कुरोना की चैन को तोड़ने वश्रक्षा सब्ता के कड़ाई से पालन कराने को लेकर रविवार को जला प्रिशाशन पुरी तरह से सडको पर उत्रा इस जोरान रविवार को दोपहर गुंबला के पटेल चौक से में रोड, टावर चौक से सही रोड, जैश्पूर रोड और थाना रोड होती वी चहर के महत्पुन स्थान पर भ्रह्मन किया जिसके बाद पुलिस दिक्षक हार्दिक पी जनारदन वा सदर एसडियो रवी आनंद के नित्रतम में बाइक से फ्लैग मार्च निकाला गया जिसमें भारी संख्या में पुलिस जवान मौजूद थे जोरान अधिकारियों ने गुमला के टोटो तक बाइक से छेतर का मौईना किया चैर के बीच और बीच प्लैग मार्च निकाला गया उनके साथ कहीं SI FM पुलिस पल शामिल थे ध्वने विस्तार की अंतर से प्रॉक्त सुरक्षा सप्ताह के बावत आविशक जारी गार्लाइन को विस्तार पूर्वग बताते वे कहा कि बगैर इपास के किसी भी सुरत पर मौव्मेंट नहीं होने दिया जाएगा उन्होंने यहां तक बताया कि चार्ड चक्के और वाइक से भी किसी भी सुरत में किसी को भी मौव्मेंट के नुमाती नहीं होगी बीना इपास के कोई भी मौव्मेंट करता है तो इसका उलंगन करने वालों के खिलाफ नियम संगत कानूनी कारिभाई की जाएगी अब जिस तरीके से हमारे हैं पर कोरोना बढ़ रहा था इसको कंड्रोल करने के लिए लॉक्डवन ही एक सिलूशन था अभी यहां का पब्लिक भी इसको समझ रहा है दो बजे के बाद जब हम ताउन में गूम रहा था बहुत कम लोग बाहर देका है अभी जो जो दुकान दो बजे के बाद भी खुला है उन लोग को हम लोग हिदायत दे दिया है आज हम लोग हिदायत देने का काम किया है जहां लोग बिना इपास का भी गूम रहा था रोड में वेचे लोग को भी हम लोग हिदायत दे दिया है कल से हिदायत का काम नहीं होगा कल से हम फाइन आपकोल दिया हुआ इसका आप बहुत दिल से इसका पालन कीजिये यह एक तरीका है कोरोना सा बचने के लिए जरूरतमन काम पढ़ने पर यह अपना गहर से निकलिए घर से जब भी निकलेगा आप गलाउस पहनी है मास पहनी है और सोशल डिसंस का पालन करते हुए आप अप